हेलो नीट एस्पिरेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है एनटीए ने अपने फॉर्म्स रिलीज़ कर दिए हैं अपनी वेबसाइट पर फॉर NEET 2021, जो कि सेवेंथ ऑफ, जो कि ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को होने वाला है। और इसके लिए नीट ने अपने पैटर्न में एक बहुत बड़ा चेंज किया है, जैसा कि जेईई में भी किया गया था। आप सभी को पता है कि हमारे जो फॉर्मर एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने पेंडेमिक की कंडीशंस को देखते हुए ये अनाउंस किया था, ये कहा था कि हो सकेगा तो हम लोग कुछ इंटरनल चॉइसेस, कुछ चॉइसेस के क्वेश्चंस आपको देंगे। तो येस, नीट ने अपना ये, एनटीए ने अपना ये प्रॉमिस फुलफिल किया है और नीट के पैटर्न में जो आपका बेसिक पैटर्न है 180 क्वेश्चंस आपको जो करने होते हैं वो तो वो रहेंगे ही, बट उसके अलावा कुछ एडिशनल क्वेश्चंस इन्वॉल्व किए हैं। तो किस तरह आपको वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, कहाँ आपको चॉइसेस मिलेंगी, what are the changes, ये सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। बट उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर मैं आपको दूंगी। अगर आपको इसमें कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें पूछ सकते हैं, हम आप उसका आपको रिप्लाई करेंगे। ओके, एंड जो भी चेंजेस हैं उनके बारे में आप ध्यान से सुनिए, because it will helpful for you to plan your strategy. जो भी आपकी रिवीजन स्ट्रेटजी होगी उसमें ये सभी पॉइंट्स इंक्लूड करना ज़रूरी है। Okay, so let's come to the main topic. ये इन्फॉर्मेशन बुकलेट है जो नीट की वेबसाइट पर, एनटीए पर अवेलेबल है। आप लोग इस इन्फॉर्मेशन बुकलेट को डाउनलोड तो कर ही लेंगे, बट एज you know कि इसमें बहुत सारे पेजेस हैं तो सब कुछ पढ़ना आप लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर कुछ सिलेक्टेड पॉइंट्स हमने वीडियो में इंट्रोड्यूस इंक्लूड किए हैं जिससे आप लोगों को मेन पॉइंट्स की नॉलेज मिल जाए। Okay, so as you know form filling की डेट है थर्टीन जुलाई से सिक्स ऑफ अगस्त। आज शाम को पाँच बजे से ही कहा गया था, लगभग थोड़ा सा डिले के साथ थर्टीन जुलाई से थोड़ा सा बाद में फॉर्म्स स्टार्ट हो चुके हैं। बट आप पहले फॉर्म फिलिंग कैसे करनी है इस चीज़ को भी ध्यान से देखिएगा। ऐसा नहीं कि सीधा फॉर्म फिलिंग स्टार्ट कर दें और उनमें अननेसेसरी की मिस्टेक्स हो। इसके लिए भी हमारे चैनल ने एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया है जो कि जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप उस वीडियो को देखिए, अच्छे से समझिए कि क्या स्टेप्स रहेंगे फॉर्म फिल करने के, और फिर उसके बाद ही फॉर्म को फिल करिएगा। Okay, last date six of August है, लेकिन आपको सिक्स अगस्त तक वेट नहीं करना है। जितना जल्दी हो सके you have to fill the form after good detail. Okay, then category, अगर हम फीस की बात करें, जो फीस इस साल डिसाइड की गई है that is general category के लिए it is fifteen hundred rupees and जन, जो ओबीसी ईडब्ल्यूएस, जनरल में जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी आती है इकोनॉमिकली वीक सेक्शन, एंड जो ओबीसी हैं उनके लिए fees is fourteen hundred and S C S T या फिजिकली हैंडीकैप और for third gender the fees would be eight hundred rupees. Okay, and अगर कोई आउटसाइड इंडिया का स्टूडेंट है, if there is any student which fill from, मतलब which is from the outside India category, then the fees would be seventy five hundred rupees. Okay, Then Uh, उसके अलावा वैसे तो आप फॉर्म फिल करते वक्त बहुत ही ध्यान से अच्छे से समझ, पहले प्रोसेस को समझेंगे, अ, वीडियो देखकर, फिर ही फॉर्म फिल करेंगे। बट फिर भी अगर कोई मिस्टेक आपसे हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, तो करेक्शन विंडो जो ओपन होगी that will be from eighth August to twelfth August. Okay, जब आप, अ, नीट आपके फॉर्म्स में करेक्शन के लिए आपको टाइम देगा। क्लियर? Now announcement जो है सिटी ऑफ एग्जामिनेशन की वो ट्वेंटियथ अगस्त को हो जाएगी, यानी ट्वेंटियथ अगस्त को you will be no कि कहाँ आपको एग्जाम देना है, आपको आपका सेंटर अलॉट हो जाएगा। बट येस, जो एडमिट कार्ड्स आपको दिए जाएँगे वो एनटीए ने क्लियरली हाईलाइट किया है that will be release three days before the examination. Okay, exam यानी ट्वेल्थ सितंबर को आपका एग्जाम है तो उसके तीन दिन पहले ही एडमिट कार्ड अपलोड होंगे, जहाँ और आप एनटीए की वेबसाइट से इन एडमिट कार्ड्स को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए, ये तो बहुत बात की बात है, बट अभी आपको, अ, फॉर्म से रिलेटेड जो बाकी की इंफॉर्मेशन है, अ, आते हैं हम हमारे मेन पैटर्न पे कि जो नीट का पैटर्न है वो कितने आवर्स का पेपर होगा, क्या उसके टाइमिंग में कुछ चेंजेस हुए हैं। तो you all know, जैसा कि बेसिक पैटर्न हम फॉलो करते हैं, एनटीए ने इस साल भी अपने पेपर का टोटल ड्यूरेशन रखा है 180 मिनट्स, यानी कि थ्री आवर्स में आपको पेपर अटेम्प्ट करना होगा। ओके, और टाइमिंग रहेगा टू टू फाइव पी एम। अगर आपको पता होगा, अ, लास्ट ईयर भी टाइमिंग, अ, नून आफ्टरनून का ही रखा गया था, two to five P M. Okay, तो इस टाइम में आपको एग्ज़ाम देना होगा। ओके, और इसके लिए आप लोग एक पॉइंट जो ऐड कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन में कि जो भी आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करेंगे नीट के लिए, उसमें इसी टाइम को अलार्म सेट करके आप अपना थ्री आवर्स का पेपर की प्रैक्टिस करिए, जिससे आपका एक माइंड सेट हो जाएगा, आपके बॉडी में एक बायोलॉजिकल क्लॉक सेट हो जाएगी कि हमें किस अकॉर्डिंग, अ, इस टाइम पर ही पेपर देना है, and your mind, your body will be ready to crack the NEET 2021। Okay, चलिए देन बाकी के जो अनाउंसमेंट्स हैं, जैसे कि, अ, रिपोर्ट का, जैसे कि आंसर की कब रिलीज़ होगी या फिर वे-, अ, रिजल्ट कब अनाउंस होगा, ये सारी बातें अभी नहीं बताई गई हैं, they will be announce later on, इसकी आपको कोई अभी रिक्वायरमेंट भी नहीं है। ठीक है, क्लियर। उसके अलावा जो पॉइंट्स हैं वो सभी कॉमन पॉइंट्स हैं जिनसे रिलेटेड चीज़ें आप लोगों को पता है कि किस तरह से हमें एप्लीकेशन फॉर्म में, अ, जो ऑनलाइन ही भरना होता है, ऑफलाइन फॉर्म्स आजकल नहीं भरे जाते हैं। ओके, या फिर, अ, जो भी फॉर्म्स है उसमें आप अपनी ईमेल आईडी, आपके मोबाइल नंबर्स प्रॉपरली आपको लिखने हैं। अ, ईमेल आईडी फिल करते वक्त कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वही, अ, ये जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होता है, इन्हीं दोनों पर नीट आपसे जो भी इंफॉर्मेशन आपको सेंड करनी है वो इन्हीं दो चीज़ों पर की जाती है। So yes, it must be corrected. Okay, then उसके बाद आते हैं हम हमारे सबसे मेजर चेंज पर, जो कि इस बार नीट ने किया है कि, अ, जो पेपर है, जो मैं आपको स्टार्टिंग में कह रही थी कि, अ, जो चॉइसेस आपको दी गई हैं वो कैसे दी हैं। अ, let's come to the main point, just a minute.
यस, हाँ, और एक चीज़ इससे पहले कि जो आप लोगों को एम्स का एग्ज़ाम या बी एच यू या ए एम यू, ये सभी एग्ज़ाम, जिपमर, ये सभी प्रेस्टीजियस मेडिकल कॉलेजेस हैं जो अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम्स पहले अलग से कराते थे, but now these all exams are involve in this, in this NEET form, okay, NEET exam. तो अब आपको कोई भी सेपरेट फॉर्म नहीं भरना है। वैसे you know ये ईयर, ये चेंज लास्ट ईयर भी था, तो आप लोगों को अपना जो भी जितने भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन्स होंगे वो इसी एग्ज़ाम के बेस पर होंगे। So you have to prepare only for a single exam, that is NEET. Okay, अब प्रिपरेशन कैसे करनी है, यानी कि जो पैटर्न है नीट का, ओके, जो एग्ज़ाम का जो पैटर्न रहेगा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। आप इसका एक पिक भी क्लिक करके रख लीजिएगा। पहले मुझे मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि क्या चेंजेस किए गए हैं पैटर्न में। देखिएगा, जो आपका पेपर है जिसमें कि चार सब्जेक्ट्स होते हैं, physics, chemistry, botany and zoology, तो यहाँ पर हर सब्जेक्ट को दो सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। फिजिक्स में सेक्शन ए, सेक्शन बी, इसी तरह से केमिस्ट्री, इसी तरह से बॉटनी एंड जॉलॉजी। बॉटनी और जॉलॉजी को भी सेपरेट किया गया है, बायोलॉजी को इंक्लूड ना करके उसको दो अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ओके, और जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, जैसे कि फिजिक्स की बात करते हैं हम, तो फिजिक्स के सेक्शन ए में टोटल 35 क्वेश्चंस हैं। ये आपका मस्ट वाला सेक्शन है, यानी इसमें कोई चॉइस आपको नहीं दी गई है। 35 questions you have to attempt without any choice. But जो सेक्शन बी है जिसमें कि 15 क्वेश्चंस पूछे जाएँगे आप लोगों से, तो इन 15 क्वेश्चंस में से 5 क्वेश्चंस you can omit, यानी आपको 10 क्वेश्चंस ऑप्शन में अटेम्प्ट करने होंगे। 5 क्वेश्चंस को आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग छोड़ सकते हैं कि yes we are not very much confident on these 5 questions, तो हमें ये 10 क्वेश्चंस करने हैं। गेटिंग my point कि जो टोटल, इसका मतलब टोटल 50 क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं। भाई सिंपली अभी तक जो नीट का एग्जाम होता था वहाँ पर तीन सेक्शंस, फिजिक्स के 45 क्वेश्चंस होते थे, केमिस्ट्री के 45 एंड बायोलॉजी के 90 क्वेश्चंस होते थे, जिसमें, अ, बॉटनी एंड जॉलॉजी के 45 45 क्वेश्चंस होते थे। बट अब की बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज कर दिया गया है। हर चारों सब्जेक्ट्स में हर सेक्शन में 5 क्वेश्चंस एडिशनल हैं in the section B. Okay, section A का जो 35 क्वेश्चंस हैं वो तो आपको मस्ट अटेम्प्ट करने हैं, वहाँ कोई चॉइस नहीं है। लेकिन जो सेक्शन बी में 15 क्वेश्चंस हैं, चाहे वो फिजिक्स का सेक्शन बी हो या वो केमिस्ट्री का हो या बॉटनी या जॉलॉजी, इन सभी में जो 15 15 क्वेश्चंस का सेट होगा उनमें से आपको एनी 10 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, 5 क्वेश्चंस आप अपनी चॉइस से छोड़ सकते हैं। ओके, क्लियर? तो इस तरह आपको जो आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है वहाँ पे भी आपको एक तरह से चॉइस मिल गई है कि जो 35 क्वेश्चंस एसेंशियली आपको करने हैं, each question would be of 4 marks, तो वो 140 मार्क्स का मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करेगा। और जो 15 क्वेश्चंस हैं उनमें से 10 क्वेश्चंस आपको करने हैं, तो 10 इंटू फोर, फोर्टी मार्क्स का पेपर आपको इस सेक्शन में मिलेगा। ओके, जैसे कि अब लेकिन यहाँ पर एक डाउट, एक क्वेश्चन बच्चों के दिमाग में उठता है कि मैम हमें चॉइसेस मिल गई हैं तो इसका मतलब हम लोग अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी में कुछ चैप्टर्स को जो हमारे वीक चैप्टर्स हैं उन्हें छोड़ भी सकते हैं, because we have, uh, choices in each section. तो ऐसा, ऐसी गलती बिल्कुल मत कीजिएगा स्टूडेंट्स, क्योंकि अगर आप लोग चैप्टर ही पूरा का पूरा छोड़ देंगे, ठीक है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल हम बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में स्टूडेंट्स को बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर या फिर, अ, एनिमल किंगडम को याद करने में दिक्कत आती है, तो बच्चे सोचेंगे कि अब तो हमारे पास जूलॉजी में 5 चॉइसेस हैं तो हम उन चैप्टर्स को नहीं लर्न करते, but what if questions from these chapters would be asked in this section. Section A तो एसेंशियल सेक्शन है ना, कंपलसरी सेक्शन है, यहाँ कोई चॉइस नहीं है। ऐसा नहीं है कि पूरे पेपर में, पूरे क्वेश्चन पेपर में से आपको 5 क्वेश्चंस छोड़ने हैं, बिल्कुल नहीं। ये 35 क्वेश्चंस तो मस्ट क्वेश्चंस हैं और ये 15 क्वेश्चंस ऑप्शन में हैं जिसमें से 10 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, 5 आप छोड़ सकते हैं। तो चैप्टर को छोड़ने की गलती नहीं करनी है हमें, हर चैप्टर इक्वली इंपॉर्टेंट है, because ऐसा कोई क्लासिफिकेशन एनटीए ने नहीं किया है कि 35 मार्क्स का जो पेपर है उसमें इस टॉपिक में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे या ये जो ऑप्शनल सेक्शन है इसमें इस चैप्टर में से पूछे जाएंगे। It is not like that, okay. तो आपको अपनी प्रिपरेशन में सारे चैप्टर्स को इंपॉर्टेंट मान के वेटेज के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करना है। बस ये सिर्फ इसलिए दिया गया है क्योंकि इस साल आपने काफ़ी प्रेशर में पढ़ाई की है, बहुत सारी कंडीशंस भी इनअप्रोप्रिएट रही हैं, तो थोड़ा बहुत रिलैक्सेशन आपको दिया गया है कि अगर कुछ क्वेश्चंस में, जैसा कि जेई ने भी किया था कि कुछ क्वेश्चंस अगर आपको नहीं आते हैं तो आप उन्हें छोड़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन, अ, ये सभी questions multiple choice type questions ही होंगे, यानी कि एमसीक्यूज ही होंगे। अ, बाकी इसके अलावा इसमें कोई चेंज नहीं है कि भाई कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन है या न-, not like that. All questions are multiple choice questions, only one option correct type questions ही होंगे, जैसा कि नीट में हमेशा होते हैं। ओके, तो आपको अपनी रिवीजन स्ट्रेटजी में उसी अकॉर्डिंग प्लान करना है, है ना। और प्लस यहाँ पे क्लियरली लिखा है type of question will be multiple choice question, जिसमें कि एक करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना होता है and you have to fill in the OMR sheet. Okay, but obvious जो क्वेश्चंस की नंबरिंग होगी वो इसी अकॉर्डिंग होगी कि जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हैं उसी को, जो ये वाला जो सेक्शन होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको ओएमआर में उस नंबर को फिल करना होगा। ओके, और जो क्वेश्चन आप नहीं अटेम्प्ट करना चाहते हैं वो आप उस क्वेश्चन को नहीं अटेम्प्ट करें। क्लियर? ठीक है। तो, अ, यहाँ पे क्लियरली लिखा है correct option marked will be given 4 marks and incorrect option marked will be minus one, यानी कि यस नेगेटिव मार्किंग हर बार की तरह नीट में इंक्लूडेड है। सो सिली मिस्टेक्स बिल्कुल नहीं करनी है, अपने कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रांग रखते हुए प्रिपरेशन करनी है जिससे नेगेटिव मार्किंग वहां पर नहीं हो। ओके, क्लियर? ये वही सेम चीज़ जो मैंने आपको बताई उसको थोड़ा डिटेल्ड वे में एक्सप्लेन किया गया है। And mode of mode of examination, yes, pen and paper test he, pen and paper based test ही होगा आप लोगों का। ऑनलाइन मोड नीट में ना अभी तक भी नहीं हुआ है, ना ही इस साल इंक्लूड किया गया है। ओके, तो ऑफलाइन पेपर ही होगा आपका, जहां पर आपको एमआर शीट दी जाएगी, you have to fill your choices. So yes, आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी में, आपकी रिवीजन स्ट्रेटजी में ओएमआर शीट फिल करने की भी प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। आप लोग ओएमआर शीट के फॉर्मेट्स डाउनलोड कर सकते हैं और फिर उनके प्रिंट आउट्स निकाल के आपका जो भी थ्री आवर्स का एक टाइम सेट है जिसमें आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कर रहे हैं, वहाँ पर ओएमआर शीट को फिल करिएगा। आप ऑनलाइन एग्ज़ाम भी अगर दे रहे हैं तो उसके अलावा आप ऑफलाइन प्रिपरेशन के लिए इस तरह की सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स की बुक्स परचेज कर सकते हैं या कुछ सैम्पल पेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं और उनको ऑफलाइन प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। That will be beneficial for you a lot. Okay, clear? Duration of test मैंने आपको बता ही दिया है। एंड यस, जो क्वेश्चन पेपर होगा वो इन सभी लैंग्वेजेस में होगा, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है थर्टीन अलग अलग लैंग्वेजेस में है। ओके, तो आपकी जो भी अप्रोप्रिएट लैंग्वेज है वो आपको चूज करनी है। और yes, the option once chosen can not be change. क्या पॉइंट लिखा है यहाँ पे कि जो मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर आप चूज करेंगे फॉर्म भरते वक्त, it should be carefully chosen while filling in the application form. The option once choose can not be change. ठीक है, कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जिनको करेक्ट करने का ऑप्शन करेक्शन विंडो में नहीं होता है। So you have to choose these options carefully. Okay, and yes, ये भी आप लोगों को पता होगा कि अगर आप लोग इंग्लिश ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तब तो your paper would be only in the English language, but अगर बाकी की ट्वेल्व लैंग्वेजेस में से आप कोई सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपका पेपर बायलिंगुअल फॉर्म में होता है, यानी कि आपकी चूज लैंग्वेज प्लस इंग्लिश में भी क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं। तो अगर आप हिंदी ऑप्शन चूज कर रहे हैं तो you will get bilingual test paper, English में भी क्वेश्चंस होंगे आपके और हिंदी में भी क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, क्लियर? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताए। मेनली uh, मैंने वो पॉइंट्स डिस्कस किए हैं जो आप लोगों के लिए चेंजेस uh, हुए हैं, जिसमें सबसे बड़ा चेंज जो नीट ने किया वो अपने पैटर्न में किया। आप लोगों को कुछ चॉइसेस दी गई हैं जिसका आप लोगों को ध्यान रखना है। And yes, it is very much clear that the paper would be only in the offline mode, pen and paper mode में ही होगा। ओके, एंड uh, जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो टोटल जो आपको अटेम्प्ट करने हैं वो 180 क्वेश्चंस रहेंगे। Each question carry four marks for positive answer and minus one for negative answer. Okay, तो ये सारी चीज़ें। And yes, A M U, B H U या जिपमर या एम्स, इन सभी के एग्जाम सेपरेटली नहीं हैं, इन सभी को नीट में ही इंक्लूड किया गया है। So this will be the sole exam for you जिस पे आपको फोकस करना है। और yes, you have to crack this exam if your preparation is strong. और प्रिपरेशन से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट आप लोगों को है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप है, जो हमारा यूट्यूब चैनल है, इस पर भी हम लोग टाइम टू टाइम आपको इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं और भी कोई जो अपडेट्स होंगे वो हम आप लोगों को अवेलेबल कराएंगे। Keep doing your preparation, be best of luck.